वेल्कम टू लॉसिफाइड गाईज तो पिछले कुछ दिनों में वी हाफ सीन कि हजेस ताट इस हार्याना जुडिशल सर्विसेज के प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन के रिजल्ट्स आ गए और राजिस्थान जुडिशल सर्विसेज में आंसर किया गई तो हमें पता है कि ह हमेंसे कुछ लोग हैं जिनके पास आगे एक गोल है जो है मेंस और हमेंसे कुछ हैं ऐसे जो दोनों ही एक्जाम का प्रिल्मिनरी एग्जामिनेशन नहीं क्लियर करता है है और हमारे पास थोड़ा गोल की कमी हो गई है मैं आप मेंसे किसी को भी अनसक्सेस्पुल या फेल ह होना नहीं कहोंगे because ये कोई एक objective का failure नहीं है rather we are in the journey of achieving another objective तो there is no time for heartbreak stop getting disheartened just get over this phase of Haryana and Rajasthan move forward there is a way ahead और वो वे बहुत दूर नहीं है we are talking about our short-term goals next so stay tuned so the mystery of human existence lies not in just staying alive but in finding something to live for तो ये live for अब हमें किस के लिए live करना है ये हम पर है रादिस्थान चूट गया हर्याना चूट गया इसका मतलब ये नहीं है that we have lost our things lost our objectives जिनके लिए हमें कल से या आज से महनत करनी है so moving ahead हम किस वक्त की बात करें तो हम आपको upcoming notifications बताएंगे जो की आने वाले छे महिनों में यानि 2020 के mid-half तक 2022 के mid-half तक आ जाएंगी और हम मतलब उनको short-term goal समझके कर सकते हैं prepare उनके लिए तो there are tons of opportunity lying there किसी एक जो चीज जा चुकी है उसके पीछे बैठके दुखी होने का समय नहीं है तो क्या क्या opportunities है let's see तो इस slide को तो पहले देख लीजे इसमें चमकते हुआ सितारे हैं वो सितारे हैं जो आप तोड़के अपने पास ला सकते हैं सबसे पहला है उत्तरप्रदेश तो उत्तरप्रदेश में 2018 के बाद से PCSJ की कोई vacancy नहीं आई है इसका मतलब ये साफ है कि अब कभी भी इसकी vacancy आ सकती है बीच में बहुत rumor था कि October November में आएगी बट EWS reservation को लेके कुछ मामला pending है जिसकी वज़े से ये नहीं आ पा रही है बट next coming year में first half में ये vacancy आना तै ही है पिछली बार जैसे 610 vacancy इतनी bumper vacancies तो नहीं आएगी लेकिन 230 vacancy आने के बहुत chances हैं तो उत्तर प्रदेश को आई करिये क्यूं? Because उत्तर प्रदेश की तयारी थोड़ी अलग होती है बाकी states जैसे हम हर्याना या राजस्तान के लिए prepare कर रहे थे उनसे तोड़ा अलग सधान दिना पड़ेगा हमें उत्तर प्रदेश की तयारी करने के लिए इसी के साथ हम देखेंगे बिहार का PCSJ तो उत्तर प्रदेश और बिहार दोनों में ही GKGS काफी important part constitute करता है इसलिए हम दोनों की बात साथ में करते हैं तो बिहार में जो 31st हुई है उसके mains हो चुके हैं July and August में तो अब उसके mains के result जैसे ही आते हैं और interview होके wind up होता है ये 30 second vacancy 30 second बिहार judicial services का notification आउट हो जाएगा इसमें इन्होंने पहले ही बता दिया है कि 30 second में 271 के अप्रॉक्स vacancies के लिए ये exam करेंगे तो ये 260 से 270 के बीच का जो आकड़ा है ये है vacancies 30 second बिहार judicial services के लिए जो की काफी जादा है इसी के साथ हम बात करते हैं मध्यप्रदेश की तो मध्यप्रदेश में क्या है कि मध्यप्रदेश का भी यही scene है कि mains हो चुका है उनका और mains का result आज कल या आने वाले हफते में कभी भी आ सकता है तो क्या होगा कि जैसे ही ये result आएगा interview होगा तुरंट next vacancies आ जाएंगी जो की 145 होंगी इसके अलावा दिल्ली दिल्ली का अगर हम देख रहे हों तो काफी लोग बात ही कर रहे है कि दिली की notification कभी भी आ सकती है तो वही बात है कि December में ही या बहुत लेट हुआ तो January के आसपस इसकी भी notification आ जाएगी और यह 127 seats लाएगा तो DJS तो है ही star ranking judiciary तो इसके लिए पढ़ना I don't think it is any मतलब बिल्कुल भी आपका short goal होना चाहिए इसके लिए तो पढ़ने की गजब motivation आनी चाहिए फिर आता है जारखंड जारखंड में भी 104 expected posts हैं और December जानवरी तक इसका भी notification आ जाएगा फिर बात आती है उत्तराखंड क तो उत्तराखंड का APO का प्री हो चुका है February मंत तक मेंज हो जाने की उमीद है और हम देखेंगे कि इसी के आसपास PCSJ का भी notification आ जाएगा तो अब हमने यह तो देख लिया कि हमारे पास इतनी साधा opportunities हैं लेकिन हमको इन opportunities का क्या करना है और कुछ specific states भी हैं जो थोड़े linguistic boundaries हैं बच्चे इनके लिए specifically त्यार कर सकते हैं जैसे महराष्टरा गुजरात और पंजाब तो नाव यह सीन के opportunities तो भरपूर हैं लेकिन उना opportunities को कैसे cash करना है इसके लिए हमें अभी से सोचना होगा it's better to start early so that we win the race और consistency ही एक की है तो जितनी भी negativity आई है आपके अंदर इन results क तो देखके उन उस negativity को तुरंट निकाल के फिक दीजे आगे बढ़िए आगे की opportunities देखिए और उन पर focus करिए उसके लिए सबसे पहले यह subject master कर लेने की जरूरत है हर वेकेंसी में नॉर्मली यह subjects तो आते ही आते हैं limitation थोड़ा UP में और बिहार में नहीं आता है तो इसको आप selectively पढ़िएगा बाकी इसके अलावा यह subjects तो आते ही आते हैं IPC भी बिहार में नहीं आता है लेकिन major हार वी judiciary में IPC बहुत important part constitute करता है तो constitution पढ़ना है, CPC पढ़ना है, CRPC पढ़ना है, evidence पढ़ना है, IPC पढ़ना है, TPA पढ़ना है, contract पढ़ना है और SRA पढ़ना है तो यह subjects में तो कोई कमी मत छोड़िए, इसके question banks लगा डालिए, इनकी theory पढ़ लीजे, इनके mains के question भी आप अपने जैसे state के लिए solely prepare कर रहे हैं, उनके mains के question देख लीजे, question banks solve करिए, test दीजे, do everything so that you get a bang on with these subjects अब, इन subjects के अलावा, जैसे ही हमें किसी का भी notification दिखता है, हमें उन subjects की, उस state के हिसाब से, उसके जो exclusive subjects है, उनकी अलग तयारी कर लेनी चाहिए तो सबसे पहले हम बात करेंगे UPPCSD की, इसमें local laws बहुत ही बड़ा major portion है, जो डराता है, लेकिन ये local laws pre में नहीं आते हैं, तो इनसे अभी डरने की कोई जरुरत नहीं है उसके अलावा pre में जो आता है और जिससे डरने की जरुरत है वो होती है, जी के, law वालों को जी के पढ़ना या तो पसंद कम होता है, या तो शायद पढ़ना चाहते नहीं है, बड़ जी के हमेशा एक ऐसा काटा फस्ता है, जिसमें बच्चों को दिक्कत आती ही आती है, इ students होते हैं, तो law सब इंट्रेस से पढ़ लेते हैं, जी के पढ़ना थोड़ा मुश्केल है, इस जी के की detailed strategy हम आपको देंगे आगे, so please stay tuned, इसके अलावा इस में से किसी भी state specific आपको strategy की जरुरत हो, तो please comment section में comment करियेगा, we'll leave a strategy for those states specific exams, tell us in the comment section if you need anything specific, so that we come up with that, तो UP के law, trust, jurist, easement और international organizations, extra पढ़ना होगा उन common subjects से, moving ahead, बिहार के लिए वही बात है, GSD के बहुत important हो जाता है, admin थोड़ा अलग है, जो आता है, taught आता है, arbitration आता है, provincial small causes, बहुत small portion है, तभी देखिएगा, Hindu Muslim law, trust, और ये चार commercial law के subject आते हैं, बिहार में, अलग से, फिर major state जो है, MPCJ, इसमें जादा कुछ दुख, दिक्कती बात नहीं है, NIE Act आता है, दो local laws आते हैं, जो कि जादा तकलीफ नहीं देंगे, general knowledge, computer knowledge, English knowledge, ये थोड़ी-थोड़ी होती है, इसमें GK, आपकी सिर्फ 20 marks की होगी, MPCJ में, तो जादा तकलीफ नहीं देगी, moving ahead, DJS, the star of all the judicial services, तो इसमें क्या है, हमको torch extra पढ़ना है, partnership, registration, registration हमने हर्याना के लिए पढ़ा होगा, अगर if you were preparing for हर्याना, SOGA, Hindu Muslim law, arbitration, फिर ये एक local act और GK, तो ये थोड़ा important है, moving ahead, जारखंट के लिए, वही NIE, SOGA, Hindu Muslim law, जो हमने देखा, majorly हरी जगा है, MP को जोड़के, तो Hindu Muslim law, arbitration, jurisdiction, jurisprudence, once again, like in UP, तो rent control, current affairs in general knowledge, and English knowledge, तो ये कुछ major states के ideas थे, कि हमें क्या-क्या subjects के साथ equipped रहना चाहिए, आगे आने वाली opportunities को crack करने के लिए, इसके अलावा, उत्तरा खंड है, उसमें भी Hindu Muslim law, partnership, easement, और trust, और taught, और ये, इसके अलावा, that's it, for the syllabus of the states, जो upcoming है, इसमें अगर किसी भी exam की detail strategy चाहिए, so please leave us, leave the comment, we'll bring that to you, उसके अलावा, UP के GK को कैसे पढ़ना है, बिहार के GK को कैसे पढ़ना है, because we believe कि ये एक area है, जिसमें थोड़ी कम guidance available है, तो उसको देखने के लिए, please stay tuned to the channel, thank you for sparing time, like, share, subscribe, keep smiling, don't let the heartbreak ruin your consistency, consistency is the key, keep smiling, bye-bye, tata. कि भंद भेश्ग multiukो के शृबश्ण हे जिए झालावण के लिए, हो रएफया रे बाताुर्य के ऱह सकतर। उसके लिए, पर नड़स्थों का प्रूंद्ग Supreme – अगरदमें जएखने के लिएकिसस., थ D